हेलो एवरीवन, आज मैंने बनाए गर्मा गर्म गोभी के पकौड़े क्योंकि मौसम बहुत अच्छा है, बारिश हो रही है हल्की हल्की, ठंड बहुत तेज़ है तो सबका मन था खाने का तो मैंने सोचा चलो खाना नहीं बनाते हैं रात में, पकौड़े ही बना लेते हैं, अगर सबको भूख रह जाएगी तो बाद में खिचड़ी बना लेंगे। तो मैंने गोभी को खूब अच्छे से कट कर लिया है छोटे छोटे पार्ट्स में और ये बिल्कुल फ्रेश थी गोभी और चावल ही मैंने भिगो दिए थे करीब पाँच छः घंटे। ये मैंने भिगोई किसी और चीज़ के लिए थे, पर जब पकौड़ी बनाने का नंबर आया ना तो मैंने कहा पकौड़ी ही बना लेते हैं फिर इसकी। तो चावल को मैंने अच्छे से ग्राइंड कर लिया है मिक्सी जार में और ये घर के चावल है ना तो काफ़ी भीगने के बाद सॉफ्ट हो जाते हैं तो बहुत अच्छे से पिस जाते हैं। अब इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। सभी को इसी तरीके से पीस के हमें बाउल में निकाल लेना है। बहुत दरदरा ना रहे, थोड़ा सा बारीक ही पेस्ट बनाइएगा। बेसन जितना बारीक नहीं होगा, लेकिन तब भी आप इसे बारीक पेस्ट ही बनाइएगा। तो अब हम इसे सारा बाउल में निकाल लेंगे। इधर मैंने पानी रख दिया था बॉयल होने के लिए, जिसमें हम पका, गोभी को डालने वाले हैं। तो इसमें जो गंदगी होगी वो भी निकल जाएगी। वैसे तो बिल्कुल फ्रेश थी गोभी और ये थोड़ा सा पक भी जाएगा क्योंकि फ्राई करते समय ये बहुत अच्छे से नहीं पकते हैं तो अंदर काफ़ी टाइट रह जाते हैं, इसलिए हमें इसे हल्का सा बॉयल करना है। तो मैंने इसमें डाल दिया नमक और हल्दी पाउडर और इसे करीब दो मिनट तक बॉयल कर लिया। इधर मैंने बैटर में डाल दिया कश्मीरी लाल मिर्च, आप यहाँ पे हरी मिर्च और नॉर्मल मिर्च भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है, हल्दी डाल दी है। जो हम चावल के पीठे में बनाते हैं ना तो हल्दी की क्वांटिटी थोड़ी सी हमें एक्स्ट्रा रखनी होती है। और धनिया पाउडर डाला है, इसके अलावा मैंने इसमें अदर कोई मसाले नहीं डाले, थोड़ी सी हींग डाल दी है और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लिया है। और मिक्स कर, मिक्स करने के बाद ना मैंने इसे करीब दस मिनट के लिए रख दिया था कि जिससे कि इसका जो बैटर है वो थोड़ा सा और मॉइस्चर जो लेना वो ले ले और काफ़ी फ्लफ़ी सा हो जाए। इसे हमें बहुत अच्छे से चला लेना है मिक्स करते हुए। इस तरीके का बैटर होना चाहिए, बहुत पतला बैटर भी नहीं होना चाहिए, नहीं तो पकौड़ियों पे लगेगा नहीं। और इधर पकौड़ियाँ भी जो मतलब सॉरी जो गोभी है ना हमारी, वो भी बॉयल हो चुकी है अच्छे से। और जब हल्की टाइट ही रहे, बिल्कुल गलनी नहीं चाहिए, हमें इसे छान लेना है और ठंडा होने के लिए रख देना है। जो भी चावल के आटे की पीठी की पकौड़ियाँ बनती हैं ना, वो सारी हम लोग मस्टर्ड ऑयल में ही बनाते हैं। तो मैंने कढ़ाई में डाल दिया है सरसों का तेल गर्म होने के लिए और इधर मैंने इस बैटर में डाल दिए खूब सारी हरी धनिया, क्योंकि ठंड का मौसम है तो धनिया तो हमें हर चीज़ में भर भर के डालनी है। इसकी खुशबू बहुत अच्छी लगती है। आप चाहें तो हरी धनिया के साथ इसमें हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। मैंने मिर्च नहीं डाली क्योंकि बच्चों को भी खाना था। और अब ये जो गोभी है ना, ये जब ठंडी हो जाएगी तो हमें इस बैटर में इसे डिप करना है और डिप करने के बाद हमें इसे गरम-गरम तेल में डाल देना है। बहुत समय नहीं लेगा ये पकने में क्योंकि गोभी आधी पक चुकी है। तो इस तरीके से अब हमें इसे एक एक करके डिप करते हुए बिल्कुल बैटर में इस तरीके से डालते रहना है। जो चावल के आटे में बनाओ तो काफ़ी क्रिस्पी बनती हैं और इसकी हम ग्रेवी वाली भी बनाते हैं, पर उसकी रेसिपी मैं बाद में शेयर करती हूँ। और बहुत टेस्टी लगती है खाने में, काफ़ी कुरकुरी होती है तो आप लोग इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मसाले वगैरह आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। अभी तो ये चिपक रही है, क्योंकि हम लोग जब घर में बनाते हैं तो ऑयल कम रखते हैं ना तो पकौड़े एक दूसरे में चिपक जाती हैं। और अगर आप ज़्यादा ऑयल में बनाएँगे तो नहीं चिपकेंगी। और इसे मैंने फिर बाद में देखिए तोड़ा तो आराम से ये अलग अलग हो गई हैं, क्योंकि चावल काफ़ी क्रिस्पी हो जाते हैं तो कट कट सारे एक मतलब जब हम करछी से ही प्रेस करते हैं ना तो टूट जाता है और अलग अलग ये खिली खिली देखने में बहुत अच्छी लगती हैं और अब ये फ्राई हो चुकी हैं तो इनको सबको हम निकाल लेंगे। इसी तरीके से सारी बनानी है हमें। थोड़ी सी मैंने मिर्च फ्राई कर ली है इसमें, हरी मिर्च, क्योंकि मैंने मिर्च डाली नहीं थी ना तो जिसको तीखा खाना होगा वो साथ में ये हरी मिर्च लेगा। मैं जब भी पकौड़ी बनाती हूँ तो हरी मिर्च ज़रूर फ्राई करती हूँ उसके साथ, क्योंकि जब तीखा चाहिए होता है ना तो इसको साथ में खाओ तो काफ़ी टेस्टी लगता है। तो जिसे लेनी होगी ना, तीखी चाहिए होगी थोड़ा सा तो वो इस मिर्च को कट करके खाएगा, काफ़ी अच्छी लगती है क्रिस्पी सी खाने में। इस तरीके से मैंने सभी को बना लिया है और इसके साथ मैंने हरी धनिया, लहसुन और अदरक की नॉर्मल सी चटनी बना ली थी, जैसा हम रेगुलर बनाते हैं खाने के लिए। और ये हरी मिर्च रख देंगे साइड में और ये हमारी पकौड़ियाँ बन के रेडी हो गई हैं, जो खाने में बहुत टेस्टी हैं और अंदर से भी आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना अच्छा है। अच्छे से पक भी गई हैं, काफ़ी क्रिस्पी भी हैं। देख के मेरे तो मुंह में पानी आ रहा है। तो अगर आप लोगों को भी बनानी है तो ठंड का मौसम है, बनाइए फटाफट गोभी की पकौड़ी और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि कैसी लगी। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, आगे शेयर भी कर दीजिए। और मैं ले आई हूँ सबके खाने के लिए, सब बड़े खुश हो गए हैं क्योंकि गोभी की पकौड़ी सबको हमारे घर में बहुत पसंद है। फिर वो जब चावल के पीठे में होती है ना, तब तो इन लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। बच्चों के लिए मैं सॉस ले आई हूँ, हम लोग चटनी से खाने वाले हैं और सब बड़े खुश हैं। डुग्गू ने जल्दबाजी में मुझे दिखाने के लिए मिर्च खा ली, उसे ये नहीं पता था ये तीखी वाली मिर्च है। इसके बाद कम से कम उसने एक कटोरी चीनी फाँक फाँक के खाई है। वासु भी बहुत खुश हो गया था, <laughs> लेकिन वासु ऊपर का सिर्फ मसाला खाता है, अंदर की जो पकौड़ी होती है ना वो नहीं खाता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और जय माता दी।